हेलो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आज हम जो है गुड़हल की कटिंग ग्रो करेंगे।
Hello friends.
इजी टू ग्रो होने वाली कटिंग है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसका प्लांट जो है आप जिस तरीके की वैरायटी का लगाना चाहें अभी अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि हाइब्रिड भी लग जाता है और देसी वाला दोनों गुड़हल जो है इजी टू ग्रो होने वाले प्लांट है। और फ्रेंड्स अभी आप जो है इसको रेनी सीज़न में लगाएँगे तो ना ही कोई फर्टिलाइज़र उसकी जो रूट्स हार्मोन्स की ज़रूरत है, ना ही फ्रेंड्स कुछ भी नहीं फ्रेंड्स, ना ही मैंने इसमें कोई फंगी साइड डाला है, नीम की खल वगैरह कुछ नहीं। ओनली फ्रेंड हम सैंड एंड सॉइल का मिक्सचर लेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें से देखिए प्लांट को देख रही हूँ मैं, कितनी सारी जो है इसमें मिलीबग हो गई है, उसको हटा रही हूँ फ्रेंड्स। ये मैंने कटिंग जो है फ्रेंड्स ट्वेंटी फाइव जुलाई को समथिंग फ्रेंड्स ग्रो की थी। और अभी आप इसका लास्ट में भी देखिएगा कि कितनी अच्छी हो गई है अब ये हेल्दी काफ़ी। अभी देखिए इसमें मिली गया तो मैं उसको हटा रही हूँ फ्रेंड्स, काफ़ी छोटी छोटी लगी हुई हैं। तो स्प्रे की आप बॉटल से भी स्प्रे भी कर सकते हैं इसका। और बट नीम ये जो है आप देख रहे हैं ना मिलीबग, तो इसको फ्रेंड्स आप वाटरिंग करेंगे डेली तो तो फ्रेंड्स ये हट जाती हैं। और अभी बारिश की वजह से फ्रेंड्स पाइप का इस अपन यूज़ भी नहीं कर रहे हैं, तो मैं सोच रही हूँ कि आज स्प्रे बोतल से या फिर इसको इस तरीके से निकाल दूँ, बट वो देखिए अब क्लीन हो गई है। और यहीं से जो है काफ़ी न्यू ब्रांचेस निकल के आएंगी। इसीलिए फ्रेंड जो है ज़रूरी होना है कि जब भी न्यू ब्रांचेस वाले पोर्शन पे को, कोमल कोमल पत्तियाँ आती हैं, वहीं पर जो है मिली बग्स अक्सर रहती हैं और लीव्स के पीछे भी छिपी रहती हैं, तो आप ये सब ध्यान रखें। जब भी बारिश रुक जाती है तो ये वर्क होना स्टार्ट हो जाता है हमारे प्लांट सभी पर। फ्लावरिंग वाले प्लांट्स पर अधिकतर होता है, सब्जियों में भी फूल होते हैं उसमें भी होता है, फलों वाले में भी फूल आते हैं, तब अक्सर जो है काफ़ी ब्रांचेस पूरी मिलीबग से घिर जाती हैं। देखिए ये बर्ड जो है कितनी अच्छी है, बट जो है इस पर भी जो है साइड से मिलीबग लगी हुई है। देखिए मैं निकाल रही हूँ स्टिक की हेल्प से। और फ्रेंड जो है इसकी केयर हमको, अगर आपको नीम की नीम का जो ऑयल आता है और उसमें थोड़ा सा शैम्पू डाल के और आप दोनों को दो चम्मच डालिए फ्रेंड्स कम से कम आप नीम का ऑयल, और अगर बहुत सारे प्लांट्स हैं तो पाँच भी डाल सकते हैं आप चम्मच। तो फ्रेंड्स करके आप स्प्रे ज़रूर जल्दी जल्दी करते रहेंगे तो ये सब नहीं होता है। अभी क्या फ्रेंड्स ये अंदर की साइड में रखा हुआ था प्लांट, तो बारिश भी इस पर नहीं पड़ी है, इस वजह से इसमें मिलीबग आई है। नहीं तो फ्रेंड्स जो बाहर की साइड में है जिनके ऊपर बारिश गिर रही है कंटिन्यू, वो बहुत अच्छे प्लांट चल रहे हैं, कोई मिलीबग्स नहीं किसी के ऊपर। ये देखिए मेरा टिकोमा का प्लांट कितना अच्छा हो गया फ्रेंड्स। इनको मैंने सबको टेरेस गार्डन में रिपॉट कर दिया है, दूस, दूसरे पॉट में लगा दिया फ्रेंड्स। यहाँ से निकाल के एक इसमें दो दो गुड़हल थे फ्रेंड्स, इसमें से एक गुड़हल मैंने पिंक वाला जो है और ये टिकोमा और इसमें ऑरेंज टिकोमा भी सभी एक पॉट में ऊपर ऊपर टेरेस में रख दिए हैं। और फ्रेंड्स इसमें क्या होता है फ्लावरिंग आने में काफ़ी टाइम लग रहा था। जो पिंक वाला हिबिस्कस है फ्रेंड्स पिछले साल मुश्किल से आठ दस फूल खिले होंगे फ्रेंड्स। तो अब हम फ्रेंड जो है इसकी गुड़ाई कंटिन्यू करते रहें। आप जब भी अपने प्लांट्स के नीचे देखें कि उसकी सॉइल जो है सूख गई है, उसके बाद ही इसमें कोई भी जो फर्टिलाइज़र यूज़ करें। और फ्रेंड्स इसमें मैं देख रही हूँ कि काफ़ी ब्रांचेस हैं और उनको मैं जो है कट करूँगी और कट करने के बाद आज हम जो है इनको कटिंग से प्लांट ग्रो करने जा रहे हैं। तो मैं कुछ ब्रांचेस लगा रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि ये प्लांट काफ़ी हैवी हो गया है और मुझे डर भी लगता है कि कहीं ये प्लांट बेकार ना हो जाए, मर ना जाए। तो इसमें थ्री थ्री काफ़ी प्लांट्स लगे हैं, मतलब टिकोमा जो है टू वैरायटी में है और टू गुड़हल की वैरायटी तो मैंने इसमें से अलग तो कर दी है अब। तो अब मेरी टेंशन थोड़ी सी कम हुई है फ्रेंड्स, क्योंकि ये प्लांट जो है कितनी मुश्किल से, ये सब फ्रेंड्स मैंने सब कटिंग से ग्रो किए हैं, कोई भी प्लांट्स इनमें से ये ख़रीदा हुआ नहीं है। दोनों टिकोमा भी कटिंग से और ये दोनों गुड़हल भी फ्रेंड्स। तो मुझे लगता है कि मैंने इतनी मेहनत से लगाए उसके बाद मेरे प्लांट ख़राब ना हो जाए। तो फ्रेंड्स मैंने सोचा कि क्यों ना आज मैं इनकी कटिंग ग्रो कर दूँ। बाई चांस ऐसा होता है कभी प्लांट हमारा, मेरे पास वाइट वाले इतने सारे हिबिस्कस थे, समझ लो तीन से पाँच ऐसी कुछ समथिंग होंगे फ्रेंड्स, और लास्ट में अब मेरे पास ओनली वन बचा है। उसका क्या रीज़न है फ्रेंड्स, प्लांट्स हमारे घर में अच्छे से चलते रहे, पर क्या होता है हमारा जो है थोड़ा सा घर चेंज हुआ था तो वो उस टाइम जो है उसका ध्यान नहीं कर पाए फ्रेंड्स, केयरिंग नहीं हो पाई, तो वो प्लांट जो उसमें से धीरे धीरे करके, और उसमें मैंने सोचा कि लास्ट में कुछ तो मैं अपनी जो वहाँ जहाँ से हम आए थे वहाँ छोड़कर घर, तो उनको भी दे आए थे फ्रेंड्स। उसमें से एक प्लांट और यहाँ पर आए थे, यहाँ पर एक दे दिया, बचे हमारे पास तीन प्लांट्स, उसमें से एक जो है गल गल के वैसे ही ख़राब हो गया। ये देखिए मैं सब हटा रही हूँ ब्रांचेस इसमें से। और फ्रेंड्स इस तरीके से अब हमारे पास सिर्फ एक प्लांट बचा है, तो मैं उसकी भी कटिंग लगाऊंगी। ये देखिए इसमें से हम लीव्स हटा देंगे एक्स्ट्रा वाली, और बहुत ही ईजी है फ्रेंड्स इसकी कटिंग ग्रो करना, बट ये चल जाए यही बहुत बड़ी बात है। तो अभी आप देर नहीं करिए, रेनी सीज़न है फ्रेंड्स, इसमें अभी जो भी कटिंग आप ग्रो करेंगे, गुड़हल की हुई और कनेर की हुई, जो भी फ्रेंड्स हमबर्जिया भी मैंने कटिंग से ग्रो किया था, और फ्रेंड्स उसको देखिए कटिंग ग्रो करने के बाद वो इतना अच्छा ग्रो हो गया, उसको मैंने रिपोर्टिंग भी कर दिया है, डिस्पोजल में ग्रो किया था और दूसरे पॉट में ग्रो भी कर दिया उसको विद सॉइल फ्रेंड्स निकाल के। वीडियो मेरे चैनल पर आ चुका है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो देख सकते हैं फ्रेंड्स। मैंने शायद शॉर्ट डाली है और लॉन्ग डाली थी जब मैंने उसको कटिंग से ग्रो किया था, बट जो है अभी मैंने आपको शॉर्ट वीडियो दिखाई। इसका देख रहे हैं नीचे साइड की ब्राउन ब्राउन जो लेयर है वो हटा देंगे और ग्रीन ग्रीन कर लेंगे। देखिए इस तरीके से, तो आप किसी भी नाइफ़ की हेल्प से या सीज़र की हेल्प से हटा सकते हैं। इसमें हम एलोवेरा का जेल लगाएंगे, बट ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है कि हम लगाएं, बट फ्रेंड्स मैंने इस वजह से लगाया। देखिए बारिश का पानी, देखिए बारिश भी गिर रही है साथ में, तो बारिश भी आ गई है। तो फ्रेंड्स ये जो है जुलाई लास्ट वीक का है ये फ्रेंड्स, मैंने जब कटिंग ग्रो की थी। और देखिए इसमें एक कटिंग ऑलरेडी लगी है, देखिए ये चल पड़ी है, देखिए कितनी अच्छी चल रही है, ये लीव्स आ गई न्यू न्यू।
और ये भी मैंने अच्छा बड़ा पॉट है इसमें गोबर की खाद फ्रेंड्स, ये सब विंटर का जो पॉट है, इसमें मैंने डहलिया का प्लांट लगाया था, उसी पॉट में मैंने कुछ चेंज नहीं किया है। उसी फ्रेंड पुरानी वाली सॉइल मिक्सचर में ही मैं कटिंग ग्रो कर रही हूँ, कोई नई कटिंग नहीं ली हमने, सॉरी कोई नई सॉइल नहीं मिक्सचर बनाया है। और इसी में हम इस कटिंग को भी देखिए इस तरीके से, और मैंने जो है एलोवेरा का जेल लगा लिया है और अब हम इसको इस तरीके से होल कर लिया है पहले किसी दूसरी स्टिक से, और उसी होल में हमने इसको लगा दिया कितने अच्छे से। और फ्रेंड्स ये कटिंग ग्रो हो जाएगी बहुत ही अच्छे से, और इसमें ना ही कोई पॉली बैग कवर करेंगे हम और ना ही इसको शेडेड एरिया में रखेंगे, क्योंकि बारिश हो रही है। अगर आपके यहाँ धूप हो तभी आप इसको साइड में रखिए, धूप नहीं है तो बिल्कुल ऐसी ओपनली रखिए, क्योंकि बारिश का पानी गिरता रहेगा। कटिंग कटिंग पर जितना पानी बारिश का गिरेगा उतनी जल्दी कटिंग आपकी ग्रो हो जाएगी। तो फ्रेंड कुछ इसी तरीके से इस कटिंग के साथ भी, इनके साथ भी ऐसा ही हो रहा है और बहुत अच्छे से चल गई। ये टिकोमा का प्लांट है, इसको मैंने इसमें से हटा के बाहर साइड में लगा दिया अपने घर के आउटसाइड में। बट जो है बाहर तो फ्रेंड्स कोई ना कोई इसको खा लेता है, पता नहीं गाय वगैरह भी खा लेती है, वो कभी बढ़ने ही नहीं दे रहा है। तो मैंने सोचा मेरे पास तो बहुत सारी है, इस वजह से मैंने लगा दिया है। अब चल लगे तो ठीक ना, अब कोई क्या कर सकते हैं, गाय भैंस का साइड में फ्रेंड्स हमारी बाउंड्री नहीं की इसलिए हमने, तो कोई ना कोई खा ही लेता है। देखिए ये कटिंग मैंने लगा दी, वो कटिंग एक पहले से लगी है। अब हम तो देख सकते हैं फ्रेंड्स आप ये इसमें इसका रिज़ल्ट देख रहे हैं आप। इसमें मैंने अजवाइन का प्लांट लगा दिया। अजवाइन मेरे पास काफ़ी बड़ा प्लांट फ्रेंड लगा हुआ था ऑलरेडी। ये देखिए ये जो पहले की कटिंग लगी थी इसको मैंने इसमें दूसरे पॉट में रिपॉट कर दिया इन सबको। तो फ्रेंड्स आप कटिंग का रिज़ल्ट देख सकते हैं, कितनी बढ़िया कटिंग हेल्दी हो गई है। वो वाली एक कटिंग है, मैंने उसको ग्लास में लगा दिया छोटे से डिस्पोज़ल में, क्योंकि बड़े पॉट में मैंने कुछ और प्लांट ग्रो कर दिया है। और ये देख रहे हैं ये सभी गुड़हल जो हैं सब फ्रेंड जो है सब कटिंग से लगे हैं। और इसको अभी आप देखेंगे फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। इस तरीके की वीडियो देखते रहिए, मेरे चैनल पर बने रहिए। ये देखिए ये कटिंग जब मैंने ग्रो की थी तो फ्रेंड्स इसमें आप देख सकते हैं कितने फ्लावर्स आए हैं। इतनी नन्ही सी कटिंग है, मुझे देख कर तरस आ रहा था बेचारे कितने फ्लावर्स खिला रही है, कितनी प्यारी सी कटिंग है, बहुत ही सुंदर लग रहा था देख के नज़ारा। ये देखिए ये भी मेरे कटिंग से ग्रो किए थे। तो सभी प्लांट्स मेरी कटिंग वाले हैं। वो कटिंग आपने देख ही ली कितनी अच्छी ग्रो हो गई, काफ़ी हेल्दी हो गई है। अब आगे जैसे भी इसमें फ्लावर्स आएंगे आपको ज़रूर मैं शेयर करूँगी फ्रेंड्स। अभी आप ग्रो कर सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी? Thanks for watching, bye bye.